Hello student, welcome back to Pragati classes. तो आज की वीडियो है lesson number one the portrait of a lady, जो कि class 11 English core hornbill का आपका लेसन नंबर वन है। उसमें से सभी इंपॉर्टेंट MCQ, मतलब जितने भी MCQ आपके इस पर्टिकुलर लेसन से बन सकते हैं वो हम सब इसमें कवर कर रहे हैं। ये स्टोरी है एक जो कि खुशवंत सिंह खुशवंत सिंह के द्वारा लिखी गई है और जिसमें एक दादी और पोते की स्टोरी है, उसमें उनके रिलेशनशिप को दिखाया गया है। तो स्टार्ट कर लेते हैं अपने क्वेश्चन नंबर वन से, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। When did the author parents leave him with his grandmother? Author के जो पेरेंट्स हैं वो शहर चले जाते हैं अपने बेटे को छोड़कर उसकी दादी माँ के साथ। तो एक क्वेश्चन में हमसे ये पूछा हुआ है कि ऑथर के जो पेरेंट्स हैं उसकी दादी के पास कब छोड़कर चले जाते हैं, ठीक है ना। तो जब स्टोरी आप पढ़ोगे तो आप उसमें कहीं पे भी ये मेंशन नहीं है कि वो कितने साल का था तो उसे छोड़ा गया था, बल्कि सिर्फ और सिर्फ ये लिखा हुआ है कि when he was kid, तो उसी टाइम पे ऑथर के पेरेंट्स शहर में चले गए थे और उसके बाद उन्होंने ये कहा था कि जब हम सेटल डाउन हो जाएंगे तब आप दोनों को भी बुला लेंगे। तो जब वो छोटा बच्चा ही था तभी उसके पेरेंट्स उसे छोड़कर चले गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why would grandmother accompany the author to his school? जो दादी माँ थी वो हमेशा ऑथर, ऑथर मतलब उनका पोता, क्योंकि उन्होंने उन्होंने ही ये स्टोरी खुद लिखी है, तो जो दादी माँ है अपने पोते के साथ स्कूल क्यों जाती थी? ऑप्शन है to keep an eye on him, she wanted to meet villagers, to wait for him to take him back to home because of the temple attach to school. मतलब ग्रैंड मदर बेसिकली मेनली जो मेन उनका पर्पस इसलिए वो साथ में स्कूल जाती थी क्योंकि जो मंदिर था वो स्कूल से अटैच था और वो वहीं पर क्या करती थी, जो भी रिलीजियस स्क्रिप्चर्स वगैरह होते हैं वो तब तक पढ़ती थी और जब उसका उसका छुट्टी होता था तो साथ में भी लेकर चली जाती थी। लेकिन बेसिकली मेन जो आंसर है ना वो जाती इसलिए थी, ऐसा नहीं है कि हाँ कि हाँ वो जाके इंतज़ार ही करना चाहती थी, ऐसा नहीं, वो जाती इसलिए थी क्योंकि स्कूल के पास ही टेम्पल था जहाँ पर उन्हें वो स्क्रिप्चर्स पढ़ने होते थे। क्योंकि दादी माँ का character as a religious lady, kind hearted women, इस तरीके से उनको रिप्रेजेंट किया गया है। What did the author eat for the breakfast? Breakfast में ऑथर को क्या खाने को मिलता था? दादी माँ जो है उसके लिए क्या देती थी एज ए ब्रेकफास्ट, ठीक है ना। ये क्वेश्चन आपसे पूछा हुआ है, तो आपका जो ना आंसर यहाँ पर बी होगा, थिक एंड स्टेल चपाती, मतलब मोटी और बासी चपाती, उसमें थोड़ा सा वो मक्खन लगा देती थी और उसके ऊपर चीनी फैला देती थी और वही उसको खिलाती थी, ठीक है ना। या तो इस चीज़ को आप याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which animal did the grandmother use to feed in the village? गांव में वो किस जानवर को खिलाया करती थी? तो जब आ, स्कूल छोड़ने जाती थी वापस आते हुए वो जितने भी डॉग्स होते थे ना उनके लिए रोटियां लेके आती थी, जो भी बासी रोटी बच जाता था तो वो लेकर आती थी और वो डॉग्स को खिलाती थी। फोर्थ का सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। What would the grandmother do in the temple on daily basis. दादी माँ मंदिर में डेली बेसिस पर क्या करती थी? बेसिकली वो स्क्रिप्चर्स को पढ़ती थी। ऐसा नहीं रिलीजियस प्रेयर नहीं करने जाती थी, मेडिटेशन नहीं, और बच्चों को रिलीजियस प्रेयर नहीं सिखाने जाती थी। सिर्फ और सिर्फ जो धार्मिक किताबें होती हैं, धार्मिक ग्रंथ होती हैं, उन चीज़ों को वो पढ़ने जाती थी। नेक्स्ट है what was the turning point of the friendship between grandmother and author. Grandmother और ऑथर, दादी और पोते के बीच में जो एक फ्रेंडशिप का रिश्ता था उसमें टर्निंग पॉइंट कब आया? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो टर्निंग पॉइंट कब आया आपसे ये पूछा हुआ है। When his parents called them both to the city, जब उनके पेरेंट्स दोनों को शहर बुला लेते हैं और फिर ऑथर का एडमिशन एक इंग्लिश मीडियम के स्कूल में हो जाता है, तो वो एक टर्निंग पॉइंट साबित होता है जिसमें कि उन दोनों का जो है ना, और जो उनके बीच में एक रिलेशनशिप था फ्रेंडशिप जैसा, तो वो सारा वो टूटता हुआ उसके बाद नज़र आएगा। नेक्स्ट है where did the author go to study in the city. शहर में ऑथर जो है कहाँ पढ़ा करता था, ये हमसे क्वेश्चन ने पूछा हुआ है। तो English medium school in motor bus, मतलब इंग्लिश मीडियम स्कूल जो कि वो मोटर बस से जाया करता था, उस उसके घर के पास नहीं था, मोटर बस मतलब काफ़ी दूर था स्कूल। नेक्स्ट है what made the grandmother unhappy about the author's new English school. Grandmother किस चीज़ से नाखुश थी ऑथर के जो न्यू इंग्लिश स्कूल था? Because she did not understand English and could not help with his lesson. क्योंकि अब क्योंकि दादी माँ को इंग्लिश आता नहीं था, जब वो गांव में रहती थी तो वो ऑथर के होमवर्क में भी उसकी हेल्प करा करती थी, लेकिन अब वो उसकी हेल्प भी नहीं कर सकती थी, इस वजह से वो उसके न्यू इंग्लिश स्कूल की वजह से वो खुश नहीं थी। नेक्स्ट है why did not the grandmother like music. Grandmother को म्यूजिक क्यों पसंद नहीं था? ठीक है, क्योंकि दादी माँ की ऐसी मतलब को ऐसा लगता था कि ये जो म्यूज़िक वगैरह जो चीज़ें हैं ना, ये ये उन लोगों के लिए है जो भिखारी होते हैं या फिर जो भी नाच गाना वाले प्रकृति के लोग हैं उनके लिए है। कोई भी जेंटलमैन को गाना म्यूज़िक वगैरह से संबंध नहीं रखना चाहिए, तो इस वजह से उन्हें म्यूज़िक बिल्कुल पसंद नहीं था। नेक्स्ट है how did the grandmother spend her time in the city. शहर में वो किस तरीके से अपना टाइम स्पेंड करती थी, ये हमसे क्वेश्चन में पूछा हुआ है। तो शहर में अब उनके पास तो ज़्यादा कुछ रहा नहीं था, स्कूल छोड़ने जाती नहीं थी, तो डॉग्स वगैरह से भी नहीं, मंदिर भी नहीं जा सकती थी, तो वहाँ पर वो क्या करती थी, स्पिनिंग द व्हील, जो सू, सूत काटने का जो गांधी जी के लिए बड़ा फेमस है, चरखा चलाने का काम वो वहाँ पर ग्रैंड मदर सिटी में करती थी। How did the grandmother spend her afternoon every day. जो आफ्टरनून होता था शहर में, गांव में नहीं, वो किस तरीके से वो स्पेंड करती थी, ये हमसे क्वेश्चन में पूछा हुआ है। और तो इलेवेंथ क्वेश्चन का जो आपका ए ऑप्शन करेक्ट होगा। और मतलब दादी माँ जो है क्योंकि धीरे धीरे उन्होंने स्पैरो को खिलाना शुरू कर दिया था, तो धीरे धीरे सारे के सारे ऑफ कोर्स जब किसी चीज किसी भी आप जीव को खिलाओगे तो उसको थोड़ा सा ना आपसे अटैचमेंट होगा, वो आपके सामने आ जाएगा। तो हर दोपहर में बहुत सारे हंड्रेड्स ऑफ स्पैरो आता था जिसको दादी माँ जो है रोटी को तोड़ तोड़ कर मतलब क्रम्स बनाकर वो खिलाती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है the happiest half hour of the day for the grandmother. सबसे मतलब हैप्पीएस्ट आधा घंटा जो दादी माँ के लिए था ना वो वही था, to feeding the sparrow for half an hour. जो आधे घंटे वो स्पैरो को खिलाती थी वो उनके दिन का सबसे खुशी वाला टाइम होता था। नेक्स्ट है when was their common link of friendship snap. जो भी अब कॉमन लिंक उनके फ्रेंडशिप का था वो टर्निंग पॉइंट वाला क्वेश्चन अलग है, लेकिन ये वाला क्वेश्चन जब कि कॉमन लिंक ऑफ फ्रेंडशिप पूरी तरीके से छीन लिया गया, अब ये क्वेश्चन का जो आपका आंसर है वो बी होगा। जब ऑथर को यूनिवर्सिटी के लिए भेज देते हैं और उन दोनों को अलग अलग रूम मिल जाता है, तब उनका जो फ्रेंडशिप का जो कॉमन लिंक है ना, जो थोड़ा मोड़ा बचा भी था वो भी सारा छिन जाता है। What was grandmother reaction when the author was going abroad. जब ऑथर अब्रॉड जाने लग गया पढ़ाई के लिए तब दादी माँ का कैसा रिएक्शन था, ठीक है ना। तो दादी माँ जो है आ, मतलब उन्होंने अप, मतलब इस तरीके से ना उन्होंने अपनी कोई फीलिंग जाहिर नहीं की, इवन सेंटिमेंटल भी नहीं दिखाया, ना हैप्पी दिखाया ना सैड दिखाया, उन्होंने चुपचाप से कुछ भी मतलब उन्होंने अपनी जो भाव है ना उनको उसको व्यक्त नहीं होने दिया। नेक्स्ट है what happened when the author moved abroad to study for five years. जब ऑथर फाइव ईयर्स के लिए पढ़ने गया तो उस टाइम पे मतलब क्या होता है, उस टाइम पे क्या दादी माँ उसको छोड़ने जाती हैं या नहीं जाती, गांव चली जाती हैं या कोई भी उसे छोड़ने नहीं आता। तो यहाँ पर आंसर जो है ना, grandmother bid goodbye by silently kissing his forehead. Forehead पे बहुत ही साइलेंटली किस करके उसे गुड बाय बोल देती हैं, ठीक है ना। और कोई भी रिएक्शन ऐसा नहीं देती है कि वो बहुत सेंटिमेंटल हो रही है, सैड है या फिर हैप्पी है, कुछ तरीके का नहीं। What was her reaction when he came after five years. जब पाँच साल बाद ऑथर वापस आता है अब्रॉड से पढ़ाई करके, तब जो है दादी माँ का कैसा रिएक्शन होता है, ये हमसे क्वेश्चन में पूछा हुआ है। Clasp the author in her arms, अपने मतलब गले लगा लेती हैं और जो उनका प्रेयर है जो क्योंकि वो पूरे टाइम बीड्स ऑफ रोजरी को लेकर प्रेयर्स करती ही रहती हैं क्योंकि बहुत ही रिलीजियस लेडी हैं। What change came in the grandmother evening schedule when her end come. अब जब उनके डेथ का समय आता है तो उसी इवनिंग में ग्रैंड मदर का जो शेड्यूल है ना वो पूरी तरीके से चेंज हो जाता है, जहां वो हमेशा रिलीजियस बीड्स ऑफ रोजरी वो सब वगैरह छोड़ देती हैं। And she collected the women of neighbourhood, वो पड़ोस की औरतों को इकट्ठा कर लेती हैं।
और उनके साथ ड्रम व्रम पता नहीं और कुछ गाने वाने बजाती हैं। नेक्स्ट है how did the grandmother celebrate Khushwant Singh return from abroad. Grandmother किस तरीके से सेलिब्रेट करती है खुशवंत सिंह जब मतलब उनका पोता जब वापस आता है एब्रॉड से। She sang song while beating an old dilapidated drum. वो ड्रम लेकर गाना गाती हैं और, और इस गाने उस टाइप के होते हैं जैसे कोई वॉरियर्स आता है ना युद्ध से वापसी, तो उस टाइप के गाने वहाँ पर वो गाती हैं और ड्रम बजाती हैं अपने अड़ोस पड़ोस की औरतों को इकट्ठा करके। उस टाइम पे वो ना प्रेयर कर रही हैं, मतलब अपना जो उनका नॉर्मल शेड्यूल है वो पूरी तरीके से भूल चुकी हैं। What happened when the grandmother did not pray for the first time? क्या होता है जब ग्रैंड मदर पहली बार प्रे नहीं करती हैं? She fell ill in the next day. अगले ही दिन वो क्या होती हैं, बीमार पड़ जाती हैं। जो मतलब एक दिन का शेड्यूल और वो अगले दिन बीमार हो जाती हैं। तो 19 का बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर 20 में, how did the grandmother react to her illness? जब वो बीमार पड़ती हैं तो मतलब उनको अपनी बीमारी के प्रति उन वो किस तरीके से रिएक्ट करती हैं? क्या उन्हें हॉस्पिटल में ले जाया जाता है या अपने हेल्थ को बिल्कुल इग्नोर करती हैं या अपने पोते को बुलाती हैं, तो या फिर वो ये कहती हैं कि अब उनका जो एंड है अब उन वो बहुत ही पास आ चुका है। तो यही आपका करेक्ट आंसर है 20 का ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है what did the grandmother do in her final hours? अपने अंतिम घंटे में ग्रैंड मदर क्या करती हैं, ठीक है ना, ये हमसे क्वेश्चन में पूछा हुआ है। Silently praying and telling her word. दोबारा से मतलब अपना जब उनका एकदम अंतिम टाइम आ गया है, बहुत ही अंतिम घंटे आप ये बोलो, तो उस टाइम पे भी वो साइलेंटली प्रे कर रही हैं अपने बीड्स ऑफ रोजरी से। नेक्स्ट है how did the grandmother die? Grandmother की डेथ किस तरीके से होती है? While telling beads lying laying on the bed, bed पे पड़ी हुई रहती हैं और वो उनका वही वो क्या होता है वो जो जैसे बाबा टाइप लोग होते हैं ना, तो मूंगा मोती सा कुछ पहन के रखते हैं, तो वो बीड्स ऑफ रोजरी वो इस तरीके से वो जाप करते रहती हैं और उसी टाइम उनकी डेथ हो जाती है। तो ये 22 का ए ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट है how did the sparrow express their sorrow at the death of their grandmother? वो जो जितनी भी स्पैरोज थी तो वो भी ना दादी माँ की डेथ पर एक अपने पीड़ा को दिखाते हैं, तो वो किस तरीके से अपनी पीड़ा को कर, शो करते हैं? They came and sat silently in the veranda. वो उस दिन भी बरांडा में आते हैं और लेकिन चुपचाप से बैठे रहते हैं। हर रोज़ वो चिर्पिंग करते थे लेकिन आज क्या है वो साइलेंटली बैठे हुए हैं। उसकी हालांकि जो ऑथर की माँ है, ठीक है ना, वो उसे रोटी का टुकड़ा तोड़ कर देती हैं, लेकिन उस टाइम पे वो बिल्कुल भी नहीं खाते हैं, चुपचाप से आते हैं। जब ग्रैंड मदर का कॉप्स उनकी मतलब बॉडी चली जाती है तो वो भी चुपचाप से उड़ जाते हैं। नेक्स्ट है what happened when they took the grandmother corpse away? जब उसकी मतलब ग्रैंड मदर की बॉडी को उस उनकी लाश को जब लेकर चले जाते हैं तो क्या होता है? बर्ड्स फ्लू अवे क्वाइटली। जितने भी पक्षी होते हैं, स्पैरो होते हैं, वो चुपचाप से बहुत ही शांति से उड़ जाते हैं विदाउट चिर्पिंग।
नेक्स्ट और हमारा लास्ट क्वेश्चन है, who is the author of the portrait of lady. Portrait of lady का ऑथर का नाम बताना है, मैंने कई बार आपको बताया, आंसर है खुशवंत सिंह। तो ये थे अब आपके 25 क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट। होपफुली आपने जो है इसमें काफ़ी सारे क्वेश्चन का जो है आपने करेक्ट आंसर दिया होगा। तो अपने स्कोर को जो है कमेंट बॉक्स में लिखना बिल्कुल मत भूलें। अपने दोस्तों के साथ भी आप क्या करें, इसको शेयर करें और उनके साथ आप क्या करें, साथ में बैठ के हो सके तो अटेम्प्ट करें। इसकी जो पीडीएफ है मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगी, वहाँ से डाउनलोड करके आप क्या काम करें, प्रिंट आउट निकाल लीजिए। प्रिंट आउट निकालने के बाद आप सब दोस्त मिलकर सॉल्व कीजिए और फिर मैच करिए कि हाँ हमारे कितने आंसर सही हैं।